जय हिंद students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. UPSC ने CDS फर्स्ट 2023 के रिटन रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है और चलिए हम जानते हैं कि इस बार के रिटन रिजल्ट में कितने हमारे candidates पास आउट हुए हैं और आगे की उनकी जर्नी क्या रहने वाली है। UPSC यानी कि Union Public Service Commission साल में दो बार combined defence services examination conduct करवाता है। इस बार का इनका एग्जामिनेशन जो CDS फर्स्ट 2023 का 16 अप्रैल 2023 को हुआ था, अब उसके रिजल्ट को फोर्थ मई को डिक्लेयर आपका कर दिया गया है, जहां पर टोटल 6518 candidates ने, जिसमें मेल और फीमेल बोथ आपके इंक्लूडेड हैं, उन्होंने इस आपके रिटन एग्जाम को पास कर लिया है। तो सबसे पहले आप सभी जितने भी हमारे सक्सेसफुल candidates हैं उनको एसएसबी क्रैक टीम की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस बार जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने आपका CDSE के द्वारा जारी Result Publish किया है वो आपके आईएमए कोर्स 156 जो कि जुलाई 23 में आपका कमेंस होगा, आईएनए एजीमाला कोर्स जनवरी 24 का, AFA Hyderabad pre flying training course 215, 215 FP इसका कमेंसमेंट जनवरी 2024 से होने वाला है, क्योंकि प्रेफरेंस तो आपकी अलग अलग होती हैं। वहीं ओटीए चेन्नई में जो जाना चाहते हैं उनका 119th course short service commission men के लिए नॉन टेक्निकल UPSC के लिए आपका अप्रैल 24 से, वहीं पर OTA Chennai 33rd short service commission women non technical UPSC course April 24 से आपका शुरुआत रहेगा। आप सभी को अब जितने भी हमारे रिटर्न क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं उनको www.joinindianarmy.nic.in के वेबसाइट पर जाकर अपनी आईडी बना लेनी है। अगर आपने आईडी पहले से बनाया है तो अच्छी बात है, क्योंकि अब फर्दर डिटेल्स आपके एसएसबी से रिलेटेड वहीं पर आपको हमारी इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा दिया जाएगा। और जो आपके मार्कशीट रहेंगे आपको विद इन 15 डेज वहां पर पेश करना होगा, जैसे ही आपकी ट्रेनिंग आपके वहां पे शुरुआत होती है, क्योंकि उनको पूरा आपके जितने भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स होते हैं उनको चाहिए रहता है, इसीलिए अपने सर्टिफिकेट्स को लेकर आप पहले से रेडी रहिए। अब आप इस बार का रिजल्ट कहां पर जाके चेक कर सकेंगे? वैसे तो आप SSBCrackExams के वेबसाइट पर जाके भी हमारे ब्लॉग पेज पर देख पाएंगे। साथ ही साथ आप www.upsc.gov.in के वेबसाइट पर विजिट करें, जहां पर आपको रिटर्न रिजल्ट और उसके नीचे examination written result CDS first 2023 का रिजल्ट दिखेगा। आप रोल नंबर वाइज या फिर नेम वाइज भी अपना नाम देख पाएंगे। तो फटाफट आप देखिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि यस सर, हमने क्वालिफाई इस बार का एग्जाम कर लिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके क्या रहने वाले हैं, तो सबसे पहला, candidates requested to submit original certificate, age, education qualification, NCC certificate etcetera, जो भी वो मांगा करते हैं, not later than first of January 2024 for I M A. I M A के लिए 1 जनवरी 2024 के पहले का होना चाहिए, उसके बाद आपको सबमिट नहीं करना है। और I N A के लिए भी not later than thirteen November 2023 और A F A first April 2024। इसके पहले आपको अपने सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट वहां पे जाके सबमिट करने हैं। और आप ये ध्यान दीजिए कि इसके बाद अगर आपका कोई भी रिजल्ट आता है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट रहते हैं, तो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो इस टाइम लिमिट को आप ध्यान में रखे रहिए। अब जितने भी हमारे रिटर्न क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं, गर्ल्स वुमेन सभी, उनकी एसएसबी वेन्यूज कहाँ कहाँ पर होंगे, तो जिन्होंने अपना प्रेफरेंस आर्मी को दिया है उनकी एसएसबी, एसएसबी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, एसएसबी भोपाल मध्य प्रदेश, एसएसबी बेंगलोर कर्नाटक, एसएसबी कपूरथला पंजाब में आपकी कंडक्ट करवाई जाएगी। वहीं नेवी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने अपनी प्रेफरेंस नेवी को दी थी, NSB Coimbatore, SSB Bhopal, SSB Bangalore, SSB Kolkata और एनएसबी विशाखापत्तनम रहने वाली है। और ये जो एफए वाले बच्चे हैं उनके लिए first AFSB Dehradun, second AFSB Mysore, third AFSB Gandhinagar, fourth AFSB Varanasi और फिफ्थ एएफएसबी गुवाहाटी में रहेगा। तो इसलिए आप सभी अपने इंटरव्यू की प्रिपरेशन SSBCrackExams के इंटरव्यू मास्टर ऑनलाइन कोर्स में जुड़कर करिए। प्राइस काफी अफोर्डेबल है और क्वालिटेटिव एजुकेशन लाइव बैचेस के थ्रू और रिकॉर्डेड लेसन्स के थ्रू हम आपको प्रोवाइड किया करते हैं। कोर्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं कि आपके द्वारा हमसे पूछे जाते हैं, which SSB venue is best for me. तो देखिए, जितनी भी एसएसबी सेंटर्स हैं सभी के एसएसबी जो टेस्ट कंडक्ट होता है सबका सेम रहता है, सबका लेवल भी सेम रहता है, तो ऐसा कोई नहीं है कि कहीं पर टफ है कहीं पर आपका इजी है। दूसरा, how many attempts do I get in the SSB interview. जब तक आपकी एज नहीं हो जाती है, जैसे 9 टू 24, 19 टू 25 आपकी एज है, तो वहां तक आप जितनी भी एसएसबी आप देना हो आप दे सकते हो, इसमें कोई भी आपका रिस्ट्रिक्शन नहीं रहता है। What is the psychological test in SSB? तो पहला तो हम सभी जानते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट होता है पहले दिन का, उसको जो पास कर लेता है वो अपने साइकोलॉजिकल टेस्ट यानी कि सेकेंड डे में जाता है, जिसमें आपका TAT, thematic apperception test, SDT self description test, WAT word association test, ये सभी टेस्ट आपके कंडक्ट हुआ करते हैं। उसके बाद आपका ग्रुप टास्क होता है।
How do I select SSB centre and date? जैसे मैंने आपको बताया, join Indian army dot N I C dot in के वेबसाइट पर जाना है, वहां पर ऑफिशियल लॉगिन रहेगा। वहां पर आप अगर आपने अपनी आईडी क्रिएट नहीं की है तो सबसे पहले क्रिएट कर लीजिए। क्रिएट है तो अच्छी बात है, वहां पर आपको आपकी डेट्स और एसएसबी सेंटर से रिलेटेड नोटिफिकेशन इंफॉर्मेशन दे दिया जाता है। Does the merit list really depend on the CDS score? जी हाँ, बिल्कुल। जो आपका रिटन एग्जाम का स्कोर है उसको आपके ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट से मिलाया जाएगा, तभी आप ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट में शामिल हो पाएंगे। अगला आपका क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है, which online coaching is the most effective for SSB preparation? तो और कोई नहीं बल्कि SSBCrackExams ही SSB Interview के लिए द बेस्ट कोचिंग है भारत की। तो इसलिए आप हमारे इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़कर अपनी तैयारी इंटरव्यू के लिए करिए, जिससे कि आप अपना बेहतर रिजल्ट ले आ पाएँ और भारतीय सेनाओं में जाकर फ्लाइंग कलर्स के साथ कमीशन ऑफिसर बन सकें। अब ऐसे हमारे एस्पिरेंट्स जो कि CDS सेकंड 23 की एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाह रहे हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स मैं बताता चलूं तो देखिए, नोटिफिकेशन इसी मंथ 17 मई को रिलीज होगी और स्टार्टिंग डेट भी इसी तारीख से आपका शुरू हो जाएगा। Last date of submission of application 6 June, release of admit card second week before exam आपके आ जाएगा। आपका CDS सेकंड 23 का एग्जामिनेशन 3 सितंबर 23 को संडे के दिन होगा और रिजल्ट अक्टूबर या नवंबर मंथ में आ जाएगा। इसलिए आप सभी अपने रिटन एग्जामिनेशन की तैयारी SSBCrackExams के ई लर्निंग पोर्टल पर भी जुड़कर करिए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इसके अलावा भी हम सभी कोर्सेज डिफेंस रिलेटेड चला रहे हैं। वॉरियर 10 कोड का जरूर यूज करें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पर मिलता जाएगा। जय हिंद।